नमस्कार शिर्वाज की नेचर उपेथी में आज आपका एक बार फिर से स्वागत है और मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं सभी का बहुत बहुत अभिनंदर आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि लसुन जो है कितना फाइदेमंद है एक छोटी सी कली अगर आप रोज खात हैं तो उससे शरीर आपका स्वस्त रहता है ब्लड आपका पतला रहता है कलिस्ट्रोल नहीं हो भी इस तरह की ऐसी चीज़े हैं जो लसुन से रसोई के अंदर लसुन रहना चाहिए स्वात तीखा होता है थोड़ा सा लेकिन कोई चिंता मत कीजेगा अगर आप खाली बेट खाते हैं तो विश्वास मानिएगा कि आप स्वस्त रहते हैं आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि वो अगर आप लसुन को रो जाना खाली पेट खाते हैं तो आपके चेहरे की जो त्वचा है वो मुलायम और चमकदार रहेगी आपके चेहरे पर ग्लो दिखेगा आप लंबे समय तक जवा दिखाई देंगे और ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है और आप अगर लसुन को खाली पेट खाते हैं तो उसके और बहुत से गुण हैं जैसे वो शरीर में होने वाले दर्द से रहत दिलाता है शरीर में अगर आपको दर्द है और खाली पेट अगर अब लसुन का सीवन करते हैं तो शरीर में जो खून है उसका संचार अच्छा होता है और अगर आपका संचार खून का अच्छा होगा आपकी बौड़ी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन आपकी बौड़ी में प्रौपर्ली होगा तो आप ये मानन के चलिए कि आ आपका हार्ट, आपका हिर्दे स्वस्त रहेगा और आप हिर्दे संबन्दित किसी भी समस्या से बंचित रहेगे, उससे दूर रहेंगे और स्वस्त रहेंगे. पेट अगर आपका अच्छे तरीके से क्लियर नहीं होता, आपको कब्ज की शिकायत है, या पेट में कोई समस्या है, तो आपको चाहिए कि आप खाली पेट लस्टून का सेवन कीजिएगा, उससे आपको पेट भी साफ होगा और आपको कब्ज जैसी समस्या से भी छुटकारा मिलेगा, आप लोग अक्सर करते क्या हैं कि हम लोग बाहर का जंग फूट बहुत खात हैं, और जंग फूट खाने से हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह कि हमारा केलिस्ट्रोल बढ़ जाता है, जब केलिस्ट्रोल बाड़ी के अंदर बढ़ता है, तो हाट की प्रॉब्लम सोनी शुरू होती है, इसलिए एक कली खाली पेट अगर आप रोज खाते हैं, तो आ आपको लगता है कि आपका भूख बहुत अच्छी से लग रही है, आपको यह कहते हैं कि स्वास्त अगर आपका कमजोर होता है, तो इसका सिवन करना चाहिए, यह आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाता है, आपकी भूख को बढ़ाता है, और यह स्वास्त की क्रिया के लिए भी बहुत फाइदे मंद है, किसी को अस्तमा की अगर प्राबलम है, तो वो कफ की प्राबलम है, तो वो भी लोग इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, इससे उनको बहुत सा फाइदा होगा, तो लस्टन की एक कली, आपको कुछ नहीं करना है, आपके घर में लस्टन है, आपके ए रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अपना प्यार यहीं बनाया रखिएगा और हमें सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आपकी शेर और टिपड़ियों का हमें इंतजार रहता है थैंक यू वेरी मुच थैंक यू वेरी